एक अमावस की रात में लता और हेमा और उनके पति विक्रम और राजीव अपने गाँव जाने के लिए निकले थे। राजीव ने पूछा, ये अचानक से ट्रिप का प्लान क्यों बना लिया? विक्रम बोला, मैंने कुछ नहीं किया, ये जो भी किया इन दोनों बहनों ने किया। लता बोली,
हाँ हाँ सारा प्लान हमारा ही तो था। वो तो मैं ही थी ना, जो बोल रही थी काम करके थक गया हूँ, मुझे थोड़ा ब्रेक की ज़रूरत है। चलो लता कहीं चलते हैं।
मैंने तो बोला था कहीं चलते हैं, ये थोड़ी बोला था कि तुम्हारे गाँव चलते हैं। हेमा बोली,
अब जीजू कितने साल हो गए हैं हमें गाँव गए हुए। वैसे भी शहर की ज़िंदगी से बोर हो रहे थे, इसलिए हमने सोचा कुछ दिन गाँव ही चलते हैं।
राजीव बोला, लेकिन कम से कम एडवांस में बता देते, अब पता नहीं मेरा बॉस क्या उधम मचाएगा। बॉस और बीवी दोनों की बकबक सुनो। अरे मैं तो ऐसे ही मज़ाक कर रहा था। <laughs> और बस तभी उनकी कार के विंडशील्ड पर कुछ आकर गिरता है और विक्रम अचानक से ब्रेक मारता है। हेमा बोलती है,
थोड़ा आराम से ब्रेक मारा करो।
मैंने जानबूझ के ब्रेक थोड़ी मारा। ये देखो, कुछ तो कांच से टकराया है। विक्रम गाड़ी से उतरकर बाहर गया और उसने वो गिरी हुई चीज़ उठाई। हेमा बोली,
ये तो एक गुड़िया है। लगता है किसी बच्चे ने फेंकी होगी। वैसे बहुत सुंदर है ये गुड़िया।
अब इसका क्या करूँ?
लाओ मुझे दो।
हेमा ने उस गुड़िया को अपने बगल में बैठा लिया और उन लोगों ने अपना सफ़र जारी रखा। कुछ देर बाद एक एक करके सभी लोग सो गए, सिवाय विक्रम के जो गाड़ी चला रहा था। विक्रम ने रियर व्यू मिरर में देखा तो उस गुड़िया की आँखें लाल थी और वो लता की ओर देख रही थी। विक्रम डर गया और उसने झट से ब्रेक मारा। सभी लोग झटके से उठे। राजीव बोला, अब क्या हुआ भाई? विक्रम पीछे घूमा तो गुड़िया बिल्कुल पहले जैसी ही थी। विक्रम बोला अ, अ, मुझे ऐसा लगा कि ये गुड़िया लता की ओर देख रही थी और उसकी आँखें भी लाल हो गई थी। हेमा बोली,
लगता है तुम्हें नींद आ रही है। लाओ मैं चलाती हूँ गाड़ी।
नहीं नहीं, रहने दो। विक्रम ने म्यूज़िक प्ले किया और उन्होंने अपना सफ़र एक बार फिर से जारी रखा। वो लोग गाँव पहुँच गए और अपने पुश्तैनी घर के भीतर चले गए। अचानक कुछ देर बाद विक्रम को दांतों की कड़कड़ाहट सुनाई दी और वो डरकर बोला, ये कैसी आवाज़ है? विक्रम ने जब ऊपर देखा तो वो गुड़िया छत पर चल रही थी। विक्रम ये देखकर घबरा गया। उसने जल्दी से लता को उठाया। लता चिल्लाई।
आ!
दोनों की चीखें सुनकर हेमा और राजीव भी वहाँ आ गए। सभी के सभी डर के मारे काँप रहे थे। विक्रम बोला मैं नहीं बोल रहा था कि इस गुड़िया में कुछ गड़बड़ है। और तभी उस भूतिया गुड़िया ने नीचे छलांग मारी।
एक, दो, तीन, चार। आज तो मैं चार चार शिकार करूँगी, बड़ा मज़ा आएगा।
ऐसा बोल के उस भूतिया गुड़िया ने चारों के चारों को हवा में उठा दिया। विक्रम बोला, ये सब क्या हो रहा है?
पहले तुम सबके साथ कुछ खेल तो लूँ।
इसके बाद उस गुड़िया ने राजीव को दीवार पर पटका,
आ!
फिर विक्रम को छत पर पटका,
आ!
फिर लता और हेमा दोनों को एक दूसरे पर पटका। चारों के चारों ज़मीन पर गिर गए और बेहोश हो गए। इन सभी के बेहोश होते ही साधु महाराज को होश आ गया। उन्हें ज्ञात हो गया कि भूतिया गुड़िया वापस आ गई है और वो तुरंत ही इन चारों के पास पहुँचे।
आओ साधु, मैं तुम्हारा ही इंतज़ार कर रही थी।
तू फिर से वापस आ गई, लेकिन इस बार मैं तुझे नहीं छोड़ूँगा।
देखते हैं कौन किसको नहीं छोड़ेगा। इन चारों से पहले मैं तुम्हारा ही शिकार करूँगी।
गुड़िया ने अपने हाथों से ज्वाला बरसाना शुरू कर दिया और साधु महाराज ने बर्फ़ का गोला फेंककर वो ज्वाला बुझा दिया। तुझे अगर लगता है कि तेरी बुरी शक्तियाँ मुझसे जीत जाएँगी तो ये तेरी गलत फहमी है। साधु महाराज ने भूतिया गुड़िया को एक तिलिस्मी रस्सी से बाँध दिया और फिर बेहोश लोगों को एक किनारे कर दिया।
तू मेरा कुछ नहीं कर सकता, मैं वापस ज़रूर आऊँगी।
और हर बार तेरा सामना मुझसे ही होगा। साधु महाराज ने अपने कमंडल से जल निकालकर कुछ मंत्र पढ़ना शुरू कर दिए और जैसे ही उन्होंने वो जल भूतिया गुड़िया पर फेंका तो उस गुड़िया से धुआँ बाहर निकलने लगा।
अरे अरे, मैं तुझे नहीं छोड़ूँगी साधु।
और इसके बाद वो गुड़िया एक काले धुएँ में बदलकर हवा में उड़ गई। फिर साधु महाराज ने बेहोश लोगों पर कमंडल का पानी छिड़का और उनको होश में लेकर आए। विक्रम बोला, वो गुड़िया? साधु बोले, अब वो गुड़िया कभी वापस नहीं आएगी। चारों ने साधु महाराज को प्रणाम किया। आज साधु महाराज की वजह से चारों ज़िंदा थे। इसके बाद उन सभी ने घर वापस लौटने का निर्णय लिया, लेकिन ये दिल दहला देने वाली घटना उन्हें ज़िंदगी भर याद रहेगी।